सो हेलो एवरीवन, तो इस समय ओलंपिक्स का बिल्कुल सीज़न चल रहा है और कमेंट्स जब मैं लाइव क्लास लेता हूँ तो देख के समझ में आता है कि आप लोगों का भी काफ़ी मन करता है होगा, है ना, कि ओलंपिक्स हम भी खेलें। <laughs> तो कोई नहीं, ओलंपिक्स आपको खिलाते हैं अभी और चिंता मत करिए, मेडल भी दिलवाएंगे आपको। लेकिन आपको ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ तीन चीज़ें हैं जो आपको फॉलो करनी होंगी और आप भी मेडल जीत सकते हैं, भले देश के लिए नहीं तो अपनी और अपनी फैमिली के लिए। अब यहाँ पे जो मैं तीन चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, वो एक्चुअल में आप रिलेट कर पाएंगे और उनको रिलेट करके ही मैं बताऊँगा आपके एक्चुअल एग्जाम से। और वहाँ पे मैं एग्जाम्पल दूंगा मनु भाकर, जिन्होंने मल्टीपल मेडल्स जीते हैं और उनके बारे में सारी चीज़ें बता चुका हूँ कि she is not only the first female player but also the first Indian player after independence to win the multiple medal in Olympics, in a single Olympics. Swapnil Kusale shooting में जो मल्टीपल इवेंट्स होते हैं उसमें पहला शूटिंग में उन्होंने मेडल लेके आए हैं और लक्ष्य सेन मेडल लाने से बस एक कदम दूर है और नहीं भी लाते हैं तो भी he has created history by becoming the first Indian male badminton player to enter into the semifinals of the Olympics. तो इनके एग्जाम्पल्स मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। सबसे पहला चीज़, don't make blunders that can move you out of the game. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप कुछ ऐसे ब्लंडर्स, रिपीटेड ब्लंडर्स मत कर दीजिए जिससे कि आप पूरी तरह से गेम से आउट ही हो जाएं और आपको गेम में वापस से आप जितना भी अच्छा फिर परफॉर्म कर लें, आप गेम में वापस आने की आपकी सारी संभावनाएं ही ख़त्म हो जाएं। जैसे कि शूटिंग की अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूँ, जैसे स्वप्निल कुसाले जी का एग्जाम्पल ही ले लेते हैं। अब जो इनके इवेंट्स हुए थे, एक बार आपने आपने देखा होगा ना, एक बैठ के, एक लेट के, एक खड़े होके, इस तरह से शूटिंग में इसमें मिक्स्ड इवेंट्स होते हैं, तो उसमें इन्होंने मेडल लेके आए हैं। तो इसमें शूटिंग में आपने ऑब्जर्व किया होगा कि अगर जैसे कि इनकी अगर हम बात करें तो इन्होंने ठीक ठाक सारे मारते गए, जो भी पॉइंटर्स थे इनके लगभग दस के करीब आते गए और जिसके भी जिसके भी दस के करीब आते गए वो गेम में बना रहा। अब शूटिंग में आपने देखा होगा कि एलिमिनेशन स्टार्ट हो जाते हैं एक पॉइंट के बाद से कि भाई जो नंबर नाइन में वो एलिमिनेट होगा, फिर आठवां एलिमिनेट होगा, फिर सातवां, छठवां, पाँचवां, चौथा और फिर लास्ट में तीन बचते हैं। फिर एक एक शॉट का गेम रहता है, फिर तीसरा हटेगा और फिर आखिरी शॉट में गोल्ड और सिल्वर के लिए रहता है। तो वही हट हटने की शुरुआत मतलब उन्हीं से होती है जिन्होंने कि रिपीटेड ब्लंडर्स किए होते हैं। जो भी दस या उसके आसपास मारते रहे हैं वो या तो बिल्कुल ही लास्ट में जाके या तो फोर्थ ऑप्शन फोर्थ उसमें जाके फिनिश करेंगे, या बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो टॉप थ्री में तो फिनिश करेंगे ही करेंगे, मेडल की उनकी आस बनी रहती है लास्ट तक। और अगर वो उन्होंने ब्लंडर नहीं किया तो, और अगर लास्ट में जाके उन्होंने अच्छे पॉइंटर्स मार दिए जैसे कि ten point six, ten point nine जो कि मैक्सिमम होता है, तो फिर उनके चांसेस हो जाते हैं कि भाई वो सिल्वर या फिर गोल्ड तक भी आप जा सकते हैं। तो ऐसा ही आपको रह, रखना है। आप बिल्कुल इसको रिलेट कर लीजिए, क्या जैसे कि आप जैसे फॉर एग्जांपल जो एक्चुअल एग्ज़ाम है, अब एक्चुअल एग्ज़ाम में आपने फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन आया जिसमें आपने इतना ज़्यादा, ये क्वेश्चन आया आपने बहुत ज़्यादा समय खपा दिया, फिर एक क्वेश्चन और आया, आप अगेन पैनिक हो गए और आपने बहुत ज़्यादा समय अपना खपा दिया। तो उससे होगा क्या कि आपको इतना ज़्यादा टाइम वहाँ पे आप डाल चुके होंगे कि अब वापसी करने का काफ़ी कम चांसेस हो जाता है। ये चीज़ आप मॉक में भी इम्प्लीमेंट करके देख सकते हैं, ठीक है। तो इससे होगा क्या, अगर मान लो आपने एक ब्लंडर किया, जैसे स्वप्निल जी की अगर बात करें तो इन्होंने इन्होंने आई थिंक एक इनका गलती से 9.4 टाइप पॉइंटर चला गया था, लेकिन इन्होंने कमबैक काफ़ी अच्छा किया। तो ये भी एक सीख है अपने आप में कि अगर मान लो कि कुछ ऐसा हो भी जाता है तो कमबैक तुरंत करके आना और अच्छे अच्छे पॉइंटर्स लगाना है जल्दी जल्दी, सो that आप बैक टू गेम आ जाएँ। आप सोचिए अगर इन्होंने फिर से एक 9.4 या फिर 9.5 से नीचे पॉइंटर मारा होता तो शायद फोर्थ ऑप्शन पे जाके, फोर्थ में जाके एलिमिनेट हो जा हो जाते, लेकिन उन्होंने मेडल जीता। और अगर ये नाम हो सकता है कि 9.4 की जगह मान लो उन्होंने 10.5 मारा होता तो सिल्वर मेडल भी भी हम जीत सकते थे, फिर गोल्ड भी। लेकिन खैर मेडल तो मेडल ही होता है। बाकी तो we are proud of Swapnil, जिन्होंने मतलब पहली बार, जैसे उन्होंने बताया कि ओलंप, ऐसा नहीं कि शूटिंग में मेडल्स नहीं आए हैं, लेकिन ये जो मिक्स्ड इवेंट होता है जिसमें कि आपको एक बार लेट के वो लगाना होता है निशाना, फिर एक बार बैठ के, एक बार खड़े होकर, उसमें हमने पहली बार कोई मेडल जीता है, अपने आप में एक प्राउड की बात है। तो मैं बस आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ ये सिर्फ रिलेट करके। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ऐसे कोई ब्लंडर नहीं कर देना है, और अगर एक ब्लंडर हो भी गया है तो तुरंत कम बैक करना है, सो that so that आप पूरी तरह से गेम से आउट ना हो जाएँ। और अगर आपने एकदम बढ़िया पॉइंटर्स मारते गए तो, तो फिर आपको जो आपकी डिज़ायर्ड पोस्ट है, डिज़ायर्ड लोकेशन पे, वो मिलेगी। ठीक, दूसरा एग्जाम्पल है, दूसरा यहाँ पे लर्निंग है नेवर गिव अप एटीट्यूड। अब आप ये किससे रिलेट कर सकते हैं, सोचिए, अगेन लक्ष्य सेन से। अगर आपने इनके गेम को ऑब्जर्व किया होगा तो ये क्या, ये क्या है कि मतलब चाहे जहाँ भी हो पूरा लड़ मर के, पूरा गिर के पॉइंट निकाल ही लेते हैं, या फिर एटलीस्ट गिव अप नहीं करते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप पॉइंट निकाल लें, क्योंकि जैसे भी रॉजर फेडरर जो कि one of the greatest tennis player of all the time, उन्होंने भी ये सेम चीज़ बोली कि मैं काफ़ी टाइम तक, काफ़ी हफ्तों, काफ़ी महीनों, कुछ सालों तक मैं नंबर वन रहा, लेकिन फिर भी अगर आप ये कैलकुलेट करेंगे कि मैंने कितने मैच पॉइंट्स जीते तो ये रफली 54% कुछ निकल के आएगा। यानी कि जो ग्रेटेस्ट प्लेयर होते हैं वो सारे, वो भी सारे पॉइंट्स नहीं जीत पाते हैं। आप देखिए मात्र आधे कुछ पॉइंट उन्होंने जीते, जबकि वो ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम अगर हम रोजर फेडरर की बात करें तो। तो ज़रूरी नहीं है कि आपके सारे पॉइंट्स आप जीत रहे हैं, आपका जो ध्यान है वो अगले पॉइंट पे है कि नहीं, और आप नेवर गिव अप एटीट्यूड रखते हैं कि नहीं, कि भाई अगर पीछे मार दिया तो ऐसे नहीं कि बस खड़े हो गए, जाएंगे पूरा ट्राई करके आएंगे। आपने देखा होगा जैसे पीछे अगर मार दिया तो भागते हुए जाएंगे और वहाँ से पूरा नीचे से निकाल के लाते हैं शॉट को लक्ष्य सेन, और वो मारते हैं वहाँ से जाके शॉट। अगर कहीं पे भी है पूरा मतलब अपना हंड्रेड परसेंट वो आपको दिखता होगा उनके गेम में कि हंड्रेड परसेंट देते हैं, भले वो पॉइंट जीते हैं या ना जीते हैं, लेकिन नेवर गिव अप एटीट्यूड और अपनी साइड से हंड्रेड परसेंट देना है, सो that regret ना हो। जैसे कि मैंने बोला कि भले शुरुआत मैंने क्या बोला, भले वो वो भले मेडल ना जीतें, एक कदम है मेडल से। एक अगर अगला सेमीफाइनल जीत लेते तो एक मेडल तो कंफर्म ही है, सिल्वर मेडल, फिर गोल्ड मेडल मैच होगा। लेकिन ये मैंने आपको बहुत बोली कि नहीं भी जीतते तो भी ही became the only male player to in the badminton to enter into the semifinals, क्योंकि वो ज़रूरी नहीं कि वो जीते हैं जीते हैं, क्योंकि गेम मैटर करता है। और गेम जिस तरह से, जैसे कि ये एक तो नेवर गिव अप एटीट्यूड है, जो कि आप कल वाले मैच से भी थोड़ा सा, एक तो मैंने आपको बताया कि ठीक है हर जगह से पॉइंट निकाल के लाते हैं, चाहे भले फाइनली वो जीते हैं ना जीते हैं, लेकिन पॉइंट निकाल के लाते हैं। लेकिन जो कल का मैच हुआ जहाँ पे चाइनीज़ ताइपे का जो प्लेयर था, प्लेयर का नाम तो मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, कुछ चोट मो टाइप कुछ नाम होते हैं उनका, ऐसा ही कुछ नाम था, तो with all the respect to the Chinese Taipei player also, तो उसने जो क्या किया, उसने अब पहला सेट जीत लिया था, और ऐसा कोई नहीं बड़े मार्जिन से 1921 से ही मतलब जीता था, 21 पॉइंट उसके और 19 लक्ष्य सेन के। लेकिन आप देखिए अगर आ, अपना अगर कंट्रोल खो देते या फिर थोड़ा सा एंशियस हो जाते लक्ष्य सेन, तो और अगर दूसरा सेट हार जाते तो वहीं पे ख़त्म था गेम। लेकिन उन्होंने दूसरा सेट भी जीता और तीसरा सेट भी अपने नाम किया, और ये काफ़ी बड़े मार्जिन से अपने नाम किया। तो ये क्या है कि अगर आपका कुछ डिफीट भी हो जाता है, जैसे ब्लंडर भी हो जाता है, या फिर कुछ भी ऐसा कुछ हो जाता है जिसकी वजह से आपको लगता है कि अरे यार अब तो नहीं है, अब तो नहीं, जब तक गेम ख़त्म नहीं होता है तब तक आप गेम में बने हुए हैं, अनटिल एंड अनलेस कि आप कोई बहुत ही बड़ा ब्लंडर कर दें, ठीक है। तो ब्लंडर नहीं करना है और अपना हंड्रेड परसेंट देना है, और लास्ट तक जब तक गेम ख़त्म नहीं हो जाती है तब तक गिव अप नहीं करना है गेम। सोचिए कल अगर गिव अप कर दिए होते तो क्या सेमीफाइनल में पहुंचते लक्ष्य सेन? बिल्कुल नहीं, क्योंकि पहला सेट हार गए थे और फिर दूसरे और तीसरे सेट में देखिए, और उससे पिछले वाला जो मैच हुआ था उसमें वर्ल्ड नंबर थ्री को हराए थे। तो ये भी नहीं कि यार इतना बड़ा एग्ज़ाम है, इतने सारे लोग अटैम्प्ट करते हैं इस एग्ज़ाम को, ये भी आप इनसे सीख सकते हैं कि इतने सारे लोग अटैम्प्ट करते हैं एग्ज़ाम को तो हम कैसे निकालेंगे। अगर ये उन्होंने सोचा होता कि ये तो यार वर्ल्ड नंबर थ्री है, मैं तो अनसीडेड प्लेयर हूँ। सीडेड का मतलब होता है कि भाई ये आपने सुना होगा टेनिस में भी चलता है कि second seeded, third seeded, tenth seeded, इस तरह से। तो उसका मतलब ये होता है कि इनकी एक ख्याति होती है। वो मैं डीप में नहीं जा रहा हूँ सीडेड प्लेयर्स क्या कैसे नहीं होगा तो मैं एक शॉर्ट वीडियोस पे बना दूंगा, लेकिन आप समझ पा रहे होंगे जो टॉप के प्लेयर्स होते हैं उनको ऐसे समझ लो सीडेड प्लेयर है, फर्स्ट सीडेड है तो मतलब वन ऑफ द सबसे टॉप प्लेयर है। तो आप ये समझ सकते हैं कि ये अनसीडेड प्लेयर है क्योंकि इनका पहला ही ओलंपिक्स है, पहली बात तो ये, ठीक है। तो इतना अच्छा परफॉर्म किया। तो ये एक और चीज़ यहाँ से सीख सकते हैं जो फर्स्ट अटेम्प्टर्स हैं कि ये डरने की ज़रूरत नहीं फर्स्ट अटेम्प्टर्स को कि देखो मेरे सामने तो वर्ल्ड नंबर थ्री खेल रहा है, बिल्कुल नहीं, हम भी किसी से कम नहीं है, लास्ट तक गिव अप नहीं करेंगे। एंड थर्ड है हमारा यहाँ पे keep your calm in each game and focus on your target. Again किसका एग्जाम्पल रख सकते हैं, मनु भाकर जी का। यहाँ पे शूटिंग में उन्होंने देखा हो कितना कामनेस ये दिखाती हैं अपने गेम में। और एक चीज़ और सीख सकते हैं कि अगर मान लो आपको इनिशियल विक्ट्री मिल गई है किसी एग्ज़ाम में, जैसे मान लो टीयर वन आप देते हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, तो ये नहीं कि अब तो मैं टीयर टू में भी अच्छा ही परफॉर्म करूँगा बहुत अच्छा, या फिर आपने सी एच एस एल में बहुत अच्छा परफॉर्म किया, सी पी ओ में बहुत अच्छा परफॉर्म किया, तो आप सी जी एल में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। आपको काम रखना है, धैर्य बना के रखना है। जैसे कि इन्होंने टेन मीटर एयर पिस्टल का जो इवेंट है उसमें ब्रॉन्ज जीती, ठीक है, अपने आप में एक इन्होंने हिस्ट्री बना दी पहली बात तो, ठीक है, कि शूटिंग में पहले कोई फीमेल एक मेडल लेके आई हो। देन उसके बाद जो मिक्स्ड टेन मीटर में ही जो मिक्स्ड पिस्टल इवेंट हुआ था सरबजोत सिंह के साथ, अगेन उन्होंने जीता ब्रॉन्ज मेडल। अगर उसी में ही पहली विक्ट्री में कॉम्प्लेसेंट हो जाती हो, हो मोदी जी ने हमसे बात करी और इस तरह से, तो क्या मेडल ला पाते हैं? बिल्कुल नहीं, जीता। और अगेन फिर से अब उन्होंने कल फिर से जो 25 मीटर वाला जो एयर पिस्टल इवेंट होता है उसके फाइनल से पहुंच गई हैं और सेकेंड नंबर पर रही थी कल। अब कुछ ही मिनटों में आई थिंक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो बस पाँच दस मिनट बाद ही इनका मैच फिर से स्टार्ट होने वाला है। Hopefully she will win a medal in this game also, और वो अपने आप में अगेन एक बहुत बड़ी हिस्ट्री हो जाएगी अगर इन्होंने इसमें मेडल जीता तो। ठीक है, तीन मेडल्स तो आज तक ही कोई नहीं लाया है। वैसे दो मेडल एक ही प्लेयर लाया था नाइनटीन हंड्रेड में, वो भी पेरिस में जो ओलंपिक्स हुए तो नॉर्मन प्रिचार्ड, और उस वो तो एंग्लो इंडियन थे, पूरे ओलंपियन मतलब इंडियन भी नहीं थे। तो एक तरह से बोलें तो कोई आज तक दो मेडल भी नहीं लाया था, और ये तीन तीन मेडल अगर लाती हैं तो वो तो चलो ठीक है लाती हैं कि नहीं लाती हैं, लेकिन आपको क्या सीखना है यहाँ से कि आपको अपना काम मेंटेन करके रखना है और बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेसेंट नहीं हो जाना है अपनी इनिशियल विक्ट्रीज़ को लेके कि यार हम तो जीत गए और ये हो जाएगा वो हो जाएगा भी। तो आपको जो भी आपका नेक्स्ट गेम है उस पर फोकस बना के रखना है और लास्ट तक अपने जो टारगेट है उस पर एकदम हिट करते रहना, सो that कि आप गेम में हमेशा बने रहें और अगेन आप रिपीटेड मेडल्स जीते हैं, बिकॉज जितने मेडल्स आप जीतेंगे उतना ही आपकी ग्लोरी बनने वाली है। ठीक है, जैसे कि अभी मैं पढ़ रहा था एक न्यूज़ आर्टिकल की जहाँ पे अभी काफ़ी सारे स्पॉन्सर्स इनको अप्रोच करने लगे हैं, जो पहले बीस लाख रुपए का <laughs> वो हुआ करता था अभी करोड़ों में होने लगा है। तो वो सारी चीज़ें जो ख्याति है, ग्लोरी है, वो सब कुछ फॉलो करेगी। बस आपको अपने गेम में फोकस करना है, गेम में बने रहना है। तो these are the three things from my side which you can learn from our Olympians, और आप भी अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए एक मेडल ला सकते हैं। ये तो मेरी लर्निंग्स थी जो मुझे लगा था। अगर आपको लगता है कोई, कोई, आ, कोई और लर्निंग है जो आपने ली है ओलंपियन प्लेयर्स से या फिर इन जनरल, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी thank you and I hope best for your exam. अभी टाइम है एग्ज़ाम के लिए, मॉक्स में आपको ये चीज़ें अटेम्प्ट करके देखनी है, जो भी लर्निंग्स मैंने आपको बताई इन सारी चीज़ों को आपको मॉक्स में करते रहना कि कोई आप यहाँ पे ब्लंडर तो नहीं कर रहे हैं, अपना काम मेंटेन कर रहे हैं, आप हर मॉक में अच्छा हिट कर रहे हैं। वो सारी चीज़ें एक स्पोर्ट्स की तरह लीजिए, अपनी जो प्रिपरेशन जर्नी है इसको एज अ स्पोर्ट्स ट्रीट करिए कि भाई अब अगले संडे जो मैं दूंगा अब इसमें मुझे गोल्ड जीतना है या फिर मुझे म-, मतलब इतना ब्लंडर नहीं करना है, मुझे इम्प्रूव करना है अपने गेम को। इस तरह से आप थोड़ा सा अपनी प्रिपरेशन जर्नी को और थ्रिलिंग और अच्छा और एक्साइटिंग बना सकते हैं। With these words, thank you for watching the full video. Thank you.